बाप रे, इतनी आउटस्टैंडिंग हो चुकी है, ये पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा उधारी बांट देते हैं। आज तो मैं सभी कस्टमर्स को रिमाइंडर लेटर भेज के ही रहूँगा, सबको रिमाइंडर लेटर लिख दूंगा। हाँ भाई अकाउंटेंट, क्या कर रहे हो, क्या चल रहा है? कुछ नहीं सर, वो रिमाइंडर लेटर बना रहा था, कस्टमर्स की जो आउटस्टैंडिंग है सब उधारी हो गया है इतना सारा, बस उसी को सोच रहा था भेज देता हूँ रिमाइंडर लेटर बना के, शायद कुछ उधारी वापस आ जाए। अरे वाह, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। तो भेज दो सभी को, आज ही भेज दो, मैं भी कुछ लोगों से बात कर लेता हूँ और मुझे भी लिस्ट दे दो किसको किसको भेजा तुमने अभी, और आज ही सभी को भेज दो, है ना, लेट बिल्कुल मत करना। बहुत आउटस्टैंडिंग हो गया है, सब उधारी ले के लेके बैठे हैं, कोई पैसा देने का नाम नहीं ले रहा है। हाँ सर, थोड़ा टाइम तो लग जाएगा, अभी बहुत सारा लेटर बनाना है सर।
Oh no!
अरे इतना टाइम थोड़ी लगना चाहिए यार, आशीष जी से पूछ लो, उनके पास कुछ ना कुछ तरीका ज़रूर मिल जाएगा। tally वाले कुछ ना कुछ तो दे के रखे होंगे रिमाइंडर लेटर वगैरह भेजने के लिए कस्टमर को। जब इतना कुछ करके रखा है तो रिमाइंडर लेटर भी ज़रूर होना चाहिए, अपन यहीं से मेल कर दें tally से ही, या प्रिंट निकाल के भेज दें हार्ड कॉपी। ठीक है, पूछ के बताओ और लिस्ट भी लेके आना।
तो बात तो सही है दोस्तों, अगर आपकी कंपनी की उधारी है तो उसका कलेक्शन तो करना ही पड़ेगा, और कलेक्शन करने के लिए आप एक रिमाइंडर लेटर जरूर भेजिए अपने कस्टमर्स को जिन्होंने आपसे उधारी लेकर रखा हुआ है। और उस रिमाइंडर लेटर्स को आपको ज़्यादा मेहनत करके भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो चीज़ें tally में ऑलरेडी दी हुई है। तो चलिए देखते हैं tally से हम लोग रिमाइंडर लेटर कैसे निकाल सकते हैं और अपने कस्टमर्स को कैसे सेंड कर सकते हैं।
तो दोस्तों tally से रिमाइंडर लेटर निकालना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहुत ही आसानी के साथ में आप रिमाइंडर लेटर निकाल के अपने सभी कस्टमर्स को भेज सकते हैं और साथ में उसमें अपना पेमेंट का QR Code वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अगर आप लेटेस्ट tally यूज कर रहे हैं तो। तो कैसे निकालना है चलिए देखते हैं अपने को रिमाइंडर लेटर कहाँ से दिखेगा। तो सबसे पहले तो अपने को जाना पड़ेगा दोस्तों आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट में। तो अपने को आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट में जाने के लिए डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर जाना है। यहाँ पे आपको स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स करके मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आउटस्टैंडिंग करके मिलेगा, आउटस्टैंडिंग में जाना है। इधर लेजर में चले जाएंगे, जिस भी लेजर का रिमाइंडर लेटर आपको निकालना है वो लेजर आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो लेजर सेलेक्ट करने के बाद में आपको कुछ इस तरीके से इनकी आउटस्टैंडिंग दिखेगी, कौन से बिल का कितना अमाउंट पेंडिंग है। तो यानी कि आपको bill by bill detail maintain करना जरूरी है, तभी आप रिमाइंडर लेटर इस तरीके से आप भेज पाएंगे। अब जैसे अगर आपको यहाँ से डिस्प्ले वगैरह में जाके मोर रिपोर्ट्स में जाके वहाँ से अगर आपको ये चीज़ें नहीं निकालनी है तो एक शॉर्टकट तरीका भी है, आप आल्ट जी प्रेस करिए या तो यहाँ पे गो टू में चले जाइए। इधर आपको टाइप करना है लेजर आउटस्टैंडिंग करके। तो यहाँ पे लेजर आउटस्टैंडिंग करके जो है इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से भी वही सेम रिपोर्ट आप ओपन कर सकते हैं। अब ये अपनी रिपोर्ट दोस्तों ओपन हो चुकी है। अब आप इसको शेयर भी कर सकते हैं, इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, पीडीएफ में इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं रिमाइंडर लेटर के साथ में।
कैसे निकालेंगे? तो यहाँ पे अपने को इसे प्रिंट निकालना है तो कंट्रोल पी करेंगे। कंट्रोल पी करने के बाद में आपको इधर कॉन्फ़िगरेशन में आ जाना है। तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगर करके दिख रहा है इसमें आना है। यहाँ पे सबसे पहले रिपोर्ट टाइप में लिखा हुआ है दोस्तों लेजर आउटस्टैंडिंग करके, यहीं पर आपको एंटर करना है। यहाँ एंटर करेंगे आपको इधर रिमाइंडर लेटर मिल जाएगा। रिमाइंडर लेटर आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब इसमें डेज पूछ रहा है आपको कितने से कितने दिन की आउटस्टैंडिंग का भेजना है। तो आप देख लीजिए आपका मैक्सिमम कितना आउटस्टैंडिंग हो चुका है, कितने दिन का, तो उतना आप डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन सौ पैंसठ दिन ही डाल देता हूँ पूरा। तो तीन सौ पैंसठ दिन डाल के, मतलब जितना भी रहे साल भर में, उतना मैं यहाँ पे निकाल लूँगा, एक्सेप्ट करूँगा। उसके बाद फिर यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन है रिमाइंडर लेटर इन्फॉर्मेशन वाले में। तो यहाँ पे अगर आपको अपने हिसाब से कुछ चीज़ें लिखनी है कस्टमर को तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर मुझे यही रखना है तो मैं यही रखूँगा। उसके बाद फिर मैं इसको बैक करता हूँ और चलता हूँ यहाँ प्रीव्यू देखने के लिए। तो जब मैं इधर प्रीव्यू देखने के लिए जाऊँगा तो अब आप यहाँ पे payment QR code, payment link वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने मर्चेंट प्रोफाइल नहीं क्रिएट किया हुआ है तो आप सेटिंग में भी जाके क्रिएट कर सकते हैं, बाकी यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर मुझे यहीं क्रिएट करना है तो मैं यहाँ पे क्रिएट पे जाऊँगा। अब ये मुझे QR Code इनेबल करने बोलेगा, यस कर दूंगा, इनेबल हो जाएगा। यहाँ मुझे नेम डाल देना है, जो भी मर्चेंट का नेम है जिसके नाम से आपको पैसे लेने हैं। आप यूपीआई के थ्रू लेना चाहते हैं यूपीआई सेलेक्ट करिए, रेजर पे, पे यू मनी भी है। तो यहाँ यूपीआई सेलेक्ट करेंगे, इधर आपको यूपीआई आईडी डाल देनी है। तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आ जाता है और at the rate Y B L इस तरीके से रहता है। तो ये U P I I D अगर आप फ़ोनपे वगैरह यूज कर रहे हैं तो उसमें आपको दिख जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद फिर इसको U P I I D डाल के इसको सेव करेंगे। अब ये पार्टी का डिटेल है, अगर पार्टी के लेज़र में आपने मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह डाल के रखा होगा तो उनका डिटेल वहीं से ये उठा लेगा। अगर आपने नहीं डाला हुआ है तो आप यहाँ पे भी डाल सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से एक मोबाइल नंबर डाल दिया है। आप ओरिजिनल सही वाला ही मोबाइल नंबर वेरीफाई करके डालिए और यहाँ पे आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी भी डाल दिया। अब यहाँ पर अमाउंट भी डला हुआ है, कितने अमाउंट का डिटेल उनको जाएगा। ठीक है, अब इसको इंटर इंटर करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर पूछ रहा है do you want to save the Q R code in selected vouchers करके, यस इसको करते हैं। तो अपन ने उसको यस किया सिलेक्टेड वाउचर वाला, तो जितने भी वाउचर हैं यहाँ पे जो भी इनवॉइसेस आपने काटे हुए हैं सब में QR Code जनरेट हो जाएगा। अलग से भी अगर आप इनवॉइस निकाल के देंगे तो उसमें भी आपका QR Code दिखेगा। तो दोस्तों ये QR Code वाली सेटिंग आप पहले से ही करके रख लीजिए, या तो आप यहाँ पे भी बाद में भी कर सकते हैं। तो अब दोस्तों ये अपना सक्सेसफुली जनरेट हो चुका है। इसके लिए QR Code यहाँ पे लिख के आ गया है स्टेटस सक्सेस करके QR Code जनरेटेड। अब इसको बैक करते हैं। अब यहाँ पे आउटस्टैंडिंग लेटर, ये अपना रिमाइंडर लेटर क्रिएट हो चुका है। इसमें चौदह पेज ये दिखा रहा है। तो अगर अपन पेज डाउन करके देखें तो कुछ इस तरीके से आएगा।
और लास्ट में इसमें आप देख सकते हैं स्टेटमेंट के बिल्कुल लास्ट में स्कैन टू पे करके लिखा हुआ है, QR Code अपना आ रहा है, तो यहीं से कस्टमर स्कैन करके आपको पे कर देगा। और साथ में ही आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर में फर्स्ट में अपन जो देखे थे उसमें अपना ये पूरा रिमाइंडर लेटर ऐड हो चुका है। इसमें टू कंपनी का नाम आ गया, इनका एड्रेस वगैरह रहेगा तो वो सारी चीज़ें आएंगी। डियर सर मैडम, ये सारा जो इन्फॉर्मेशन अपन दिए थे, सब्जेक्ट आ गया यहाँ पे, पूरा एक एक डिटेल आ रहा है कि कितना दिन पेंडिंग हो गया, क्या आउटस्टैंडिंग है अपनी, पूरा वही जो बिल वाइज डिटेल अपना वहाँ पे दिख रहा था, कौन कौन से बिल आपके पेंडिंग है। और लास्ट में QR Code भी आ रहा है, मस्त अपना पेमेंट करके वो फुर्सत पाएगा। तो ये तो अपन प्रिंट निकाल रहे हैं, इस तरीके से आ रहा है। और यही सेम चीज़ अगर आप एक्सपोर्ट करना चाहें तो यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। एक्सपोर्ट करते हैं, इधर करंट में चलते हैं, यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो इधर लेजर आउटस्टैंडिंग करके जो दिख रहा है, लेजर आउटस्टैंडिंग की जगह में रिमाइंडर लेटर करेंगे। यहाँ भी सेम वही कंडीशंस है, सारा कुछ आपको जितने दिन का भेजना है रिमाइंडर लेटर आप ऐड कर दीजिए अपना खुद का। और इधर आपको जिस भी फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना है, यहाँ से पीडीएफ में एक्सपोर्ट करना है, जेपीजी, एक्सेल में, जिसमें भी करना है आप यहाँ से फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें डिजिटल सिग्नेचर वगैरह है तो डिजिटल सिग्नेचर वगैरह भी आप ऐड कर सकते हैं, ये भी सुविधा इसमें है। अब ये सारा डिटेल आपने फिल कर लिया, उसके बाद इसको बैक करेंगे और इधर से एक्सपोर्ट कर देंगे। अब इसमें भी सेम वही चीज़ें पूछ रहा है कि आपको QR Code डालना है क्या, तो यहाँ पे एंटर करके एक्सेप्ट कराएंगे। तो अभी अपन ने एक बार मर्चेंट प्रोफाइल ऐड कर दिया था तो दोबारा ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी आप यहाँ पे यस करेंगे तो ये सेम वही प्रोसेस करेगा, आपका पूरा Q R U P I code generate करेगा सभी इनवॉइसेस के लिए। अब यहाँ पे सक्सेसफुली अपना QR Code भी जनरेट हो चुका है, तो सेम इसको आप बैक करेंगे तो यहाँ पे ये आपका बिल एक्सपोर्ट होके इसमें निकल जाएगा, पीडीएफ फॉर्मेट में निकल चुका है अपना ये रिमाइंडर लेटर बाकायदे बनके। इसमें साथ में लास्ट में आपको ये पेमेंट वाला भी QR Code ऐड मिलेगा, जिससे कस्टमर पेमेंट करेगा आपको। उसके बाद फिर यहाँ पे शेयर का भी ऑप्शन आता है दोस्तों, तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने के लिए आपको व्हाट्सअप वगैरह से भी भेजना चाहें व्हाट्सअप से भी भेज सकते हैं, तो यहाँ व्हाट्सअप का भी ऑप्शन दिया हुआ है और ये ऊपर वाला ईमेल का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो अगर आप ईमेल करना चाहते हैं तो ईमेल भी कर सकते हैं। तो यहीं से आप करंट में चले जाएंगे, किस ईमेल आईडी से आप मेल कर रहे हैं वो आईडी डालेंगे, मेल टू कौन सा है, इसके सब्जेक्ट वगैरह डालना चाहें तो डाल सकते हैं, मैसेज कुछ मेल का डालना है तो वो डाल के आप, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ, इसको मैंने सेव किया। अब मेल किसको करना है उसका मेल आईडी यहाँ पे डाल देते हैं। तो इधर न्यू एड्रेस ऐड करते हैं, ठीक है। तो ये अपना मेल टू जिसको अपन मेल भेज रहे हैं उसका एड्रेस हो गया, सब्जेक्ट आ गया, मैसेज में अगर कुछ लिखना है तो वो मैसेज आप लिख सकते हैं।
ठीक है, इसको अब यहाँ पे कॉन्फ़िगर का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से चले जाएंगे कॉन्फ़िगर में, लेजर आउटस्टैंडिंग सेम वही वाला रिमाइंडर लेटर वाला, सेम सारी चीज़ें वही हैं। आपको यहाँ पे सारा डिटेल ऐड कर देना है। उसके बाद एक बार बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पे आप ईमेल पे क्लिक करेंगे, वो आपका मेल सेंड हो जाएगा। तो आप मेल भी कर सकते हैं रिमाइंडर लेटर सभी को, यहाँ से व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हाँ हाँ हो गया, भेज दिया सबको सर, काम हो गया सर, भेज दिया सबको, सबको रिमाइंडर लेटर भेज दिया सर, और ये लिस्ट भी आपको लेके आया हूँ। वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। हेलो, आप लोगों ने भी रिमाइंडर लेटर भेज दिया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है।
तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो को आप लोग जरूर लाइक करिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए और हो सके तो वीडियो को शेयर भी जरूर करिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.